दोस्तों, यदि आप गांव में रहते हैं और कोई खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में ऐसे सात व्यापार के बारे में बताने वाले हैं जो आप गांव से शुरू करके बहुत ही अच्छी खासी कमाई सुकून के साथ कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। गांव में किसानों को खाद और बीज की जरूरत रहती है। वह सबसे पास की दुकान पर ही जाना पसंद करते हैं। आप गांव या कस्बे में फर्टिलाइजर और सीड स्टोर खोल सकते हैं। सरकार की तरफ से मिलने वाली सब्सिडी का फायदा ग्राहकों को देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहक आपकी दुकान से खरीदारी करेंगे और इस तरह से आपकी दुकान चल निकलेगी। खेतों में पैदा होने वाली उपज को आप शहर में जाकर सीधे घर घर बेच सकते हैं। शुरुआत में मेहनत तो करनी होगी, लेकिन खाद्य पदार्थों की शुद्धता बरकरार रखने पर कम समय में अच्छा कस्टमर बेस बन जाएगा। आप आलू, प्याज, शुद्ध घी, छाछ, दूध और सब्जियां आदि बेच सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। आजकल लोग ऑर्गेनिक फल और सब्जियां खाना पसंद करते हैं। इसके लिए लोग ज़्यादा कीमत भी चुका देते हैं। आईआईटी के स्टूडेंट भी ऑर्गेनिक फार्मिंग पर फोकस करके मोटी कमाई कर रहे हैं। आप इसकी शुरुआत बहुत ही कम खेतों से कर सकते हैं। जैसे जैसे कमाई बढ़ेगी आप इसका दायरा बढ़ा सकते हैं। गांव और कस्बों में कोल्ड स्टोरेज की सुविधा नहीं मिलने पर फल और सब्जियां खराब हो जाते हैं। इसमें खर्च अन्य बिजनेस के मुकाबले ज़्यादा है, लेकिन इसमें आपको रिटर्न भी अच्छा मिलता है। चाहे तो छोटे लेवल पर कोल्ड स्टोरेज शुरू कर सकते हैं। गांव में पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस दो तरह से कर सकते हैं। अंडों के उत्पादन के लिए लेयर मुर्गी का चयन करना होगा। वहीं आप चिकन बेचना चाहते हैं तो बॉयलर मुर्गी की जरूरत होगी। अच्छी गुणवत्ता वाला पौष्टिक भोजन मुर्गियों को खिलाएं, इससे आपको अच्छी खासी आमदनी होगी। लाइव स्टॉक फार्मिंग यानी पशुधन से जुड़ा व्यवसाय, जैसे गाय, भैंस, बकरी, मुर्गी आदि का व्यापार करना। इसमें आपको पशु को कम दाम में खरीदना है, इसके बाद पालन पोषण करके उसे ज़्यादा दाम पर बेच देना है। कस्बों और गांवों में यह सबसे अच्छा और लाभदायक व्यवसाय है। गांव में ज़्यादातर लोग पशुपालन और खेती से जुड़े रहते हैं। हर किसान के पास गाय या भैंस जरूर होती है। ऐसे में दूध केंद्र का बिजनेस अच्छा और फायदे वाला साबित होगा। दूध केंद्र शुरू करने के लिए आपको नज़दीकी डेयरी फार्म से संपर्क करके उनके साथ टाई अप करना होगा।